नमस्कार दोस्तों, Sharmaji Ki Rasoi में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम आपके लिए बहुत ही खास रेसिपी लेकर आए हैं। जच्चा को सबसे पहले हलवा कैसा बनाकर देना चाहिए, इसकी रेसिपी लेकर आई हूँ मैं आप सभी के लिए। तो देखिए, जच्चा को बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में खाना नहीं देना चाहिए। बिल्कुल दो टीस्पून मैंने ये गेहूं का आटा लिया है। आटा थोड़ा मोटा ही पीस कर रखा है मैंने। मोटा आटा पचने के लिए हल्का होता है, तो बिल्कुल इतना ही हलवा हमें देना है जच्चा को। सबसे पहले हमने एक पतली वाली गलवानी बनाई थी, वह देनी चाहिए और दूसरी बार हमें यह देना चाहिए। तो देखिए सिर्फ दो टीस्पून। और अगर सर्दियों का और बारिश का मौसम है तो आप गुड़ का दे सकते हैं, और अगर गर्मियों का दिन है तो आप शक्कर भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा मैंने जितना आटा लिया है उतना गुड़ लिया है मैंने, और ये मैं लगभग 200 सौ एम एल पानी डाल दूंगी इस गुड़ के अंदर। गुड़ मैंने बिल्कुल बेहतर क्वालिटी वाला ऑर्गेनिक गुड़ लिया है। जच्चा को अच्छा वाला गुड़ देना चाहिए खाने को। आटा मैंने काफ़ी थोड़ा मोटा वाला ही पीस कर रखा हुआ है, तो इस मोटे आटे का ही हम हलवा बनाएंगे। कैसा बनाएंगे, कितनी क्वांटिटी में बनाएंगे, सब बताने वाली हूँ मैं आप सभी को। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। तो चलिए देखिए, गैस के ऊपर रखा है मैंने ये कढ़ाई को, पीतल वाली कढ़ाई का इस्तेमाल किया है। घर का बना हुआ देसी घी का इस्तेमाल करेंगे हम। जच्चा को अगर आप घर का बना हुआ घी दे तो बहुत ज़्यादा सेहत के लिए अच्छा होता है, कोई मिलावट नहीं है इस घी के अंदर। और हमें आटे को बिल्कुल धीमे गैस पर ही भूनना है, हल्का हल्का चलाते हुए हम इसे भूनेंगे। घी की क्वांटिटी भी थोड़ी ज़्यादा ही डाली है ताकि अच्छे से पतला भुन जाए, अच्छे से भुन जाए। और हमें इसे हल्का हल्का पार्ले जी बिस्किट जैसा या फिर मारीगोल्ड बिस्किट जो आते हैं उससे थोड़ा हमें डार्क वाला भुनना है इस आटे को। और इतना ही घी हमें इसके अंदर डालना है, क्योंकि गुड़ भी डालेंगे हम। गुड़ का हलवा आप सर्दियों के मौसम में, बारिश के मौसम में दे सकते हैं। और अगर जच्चा गुड़ का हलवा खाए तो बहुत ज़्यादा बेहतर होता है, खून भी बढ़ता है गुड़ खाने से और ताकत भी होती है, और गुड़ खाने से ज़्यादा फैट भी नहीं बढ़ता है। और आटे की क्वांटिटी हमें इतनी ही देनी है। एक बार हम अगर जच्चा को खाना दे ये तो इतनी ही क्वांटिटी वाला देना चाहिए। ज़्यादा क्वांटिटी में खाना जच्चा को नहीं खाना चाहिए। थोड़ा थोड़ा खाना, भले ही चार बार भले ही पांच बार खाए, पर हमें थोड़ा थोड़ा ही खाना जच्चा को देना चाहिए। तो इस तरह से एकदम धीमे गैस पर, बिल्कुल जले नहीं, इसका ध्यान रखें। आटे की क्वांटिटी काफ़ी कम है। खसखस डालना बिल्कुल भी ना भूले। एक छोटी चम्मच भरकर मैंने इसके अंदर, टीस्पून भरकर मैंने इसके अंदर खसखस डाली है। खसखस से नींद आएगी, दिमाग शार्प होगा बच्चों का, और माँ को दूध भी अच्छा आएगा और माँ को नींद भी बहुत अच्छी आएगी। माँ को नींद आना अच्छे से बहुत ज़रूरी होता है। माँ का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तभी बच्चे का भी स्वास्थ्य अच्छा रहेगा।
तो हमें खास तौर पर इन बातों का ध्यान रखना चाहिए और हमें इसके अंदर इतना ही पानी डालना है, क्योंकि ज़्यादा पानी होगा अच्छे से पकेगा हमारा हलवा, तभी खाने में अच्छे से स्वाद भी आएगा और पचने के लिए भी हल्का होगा। जच्चा को हमें जो भी रेसिपी देनी चाहिए धीमे धीमे गैस पर बनी हुई, बेहतर तरीके से बनी हुई होनी चाहिए, ताकि बच्चे के पेट में कोई दर्द ना हो। अब हम गैस का फ्लेम धीमा ही रखेंगे, आटा पूरा भून चुका है हमारा। अब हमने इसके अंदर जो गुड़ का पानी मैंने बॉईल करके रखा है, उसे छान लिया है मैंने और अब हम ये गुड़ का पानी इसके अंदर डाल देंगे। पहले पानी की क्वांटिटी थोड़ी हमें ज़्यादा लगेगी, पर आटा हमारा मोटा है तो फूलेगा भी काफ़ी अच्छी तरीके से। और गैस का फ्लेम मैं एक बार थोड़ा सा फुल कर दूंगी और अच्छे से उबलने दूंगी, थोड़ा सा गाढ़ा होने दूंगी इसे और फिर हम ये जच्चा को देंगे। जच्चा को सबसे पहली बार पतली वाली गलवानी देनी चाहिए और हम सेकंड टाइम यह हलवा दे सकते हैं। अगर सीज़र हुआ है फिर भी हम दे सकते हैं, क्योंकि सीज़र के अंदर खांसी नहीं होनी चाहिए। तो खांसी के लिए ऊपर से ज़्यादा घी ना डालें इसके अंदर। और मैंने खांसी के लिए भी एक स्पेशल वीडियो बनाया है, प्रेगनेंसी में अगर खांसी हो जाए या फिर डिलीवरी में भी अगर खांसी हो जाए तो आप वहाँ दवाई ले सकते हैं। और खांसी ना हो ऐसा बेहतर हम खाना रखेंगे, क्योंकि हम खाने के बाद बिल्कुल पानी नहीं पीना है कि हमें खांसी हो जाए। और इसके लिए भले अगर सीज़र भी है तो दो तीन दिन बाद दे, पर यह हलवा आप उन्हें ज़रूर सुबह मॉर्निंग में नाश्ते में दे सकते हैं। और अब हम आगे भी मैं आपके लिए इसी तरह के बेहतर वीडियो लेकर आती रहूँगी। पहले कम से कम तीन चार दिन जब तक हम अजवाइन नहीं बनाते, सौंठ नहीं बनाते, तब तक आप यहाँ हलवा दे सकते हैं। या फिर छोटी सी चार बजे की छोटी सी भूख हो तब भी आप यहाँ ऐसा हलवा बनाकर जच्चा को दे सकते हैं। जच्चा जितना बेहतर खाना खाएगी आपको हॉस्पिटल कम जाना पड़ेगा। थोड़ा सा ऊपर से घी डाल दूंगी मैं, काफ़ी गाढ़ा हो गया है, ठंडा होकर और गाढ़ा हो जाएगा ये हलवा। तो हमें इसी तरह का पतला वाला हलवा बनाकर जच्चा को देना चाहिए। कितनी क्वांटिटी कैसे बनाए पूरी जानकारी दी है मैंने। कैसा लगा है आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताना। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। और जो जच्चा होती है उन्हें दो घंटे पहले भी बना हुआ खाना नहीं देना चाहिए। जब उनके खाने का समय है तभी बनाकर तुरंत उन्हें दिया जाना चाहिए। और उनके खाने का समय भी आप पहले दिन निश्चित कर लिए, उसी समय पर हमें जच्चा को खाना देना चाहिए रोज़।